नमस्कार रागिरी वीकेंड इंटर्व्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं एक बेहद युवा और गुणि कलाकार नवीन गंधर्व जी जो बजाते हैं एक अनोखा वाद्यंत्र अनोखा इस लिहाज से क्योंकि वो है वॉयलन और सारं को मेरा प्रणाम पहला सवाल और पहली जिग्यासा तो हर विक्ति की जो इस वक्त इस इंट्व्यू को देख रहा है वो यही होगी कि यह बेला बहार है क्या मैं जब कह रहा हूं कि वॉयलन और सारंगी का मिला हुआ एक सवरूप है जिसमें गाईकी का भी मिश्रण है तो मेरे पिता जी पंदित बाबुलाल गंदरुजी ने अपने युवा ओस्ता में आरंगी वायलीन और वोकल सिखा था पर उनको वायलीन टेक्निकली जरा बजाने में ज्यादा एजी लगता था और उसी को उन्होंने फिर आगे बढ़ाया और कुछ वर्षों के बाद उनको बजाते बाते ऐसा ऐसास हुआ के जो हमारे जो भारतिय वातिया हैं जिसमें तर्बे होती है जो मैं आपको बता दूँगा ये जैसे तो काफी वर्स उन्होंने इस बार में सोचा के क्या करना चाहिए? क्योंकि उनकी प्रैक्टिस वाईलीन में बहुत हो चुके थी, और वो सारंगी में वापस नहीं जाना चाहते थे. क्योंकि comparatively वाइलिन में technically थोड़ा feasible होता है इसमें चार fingers मिल जाती है वाइलिन में तारंगी में तीन finger होती है और ज्यादा काम third finger एक पर ज्यादा वज़ान आ जाता है तो उनोंने फिर कुछ सोचा के कुछ नाया करना थी तो ऐसे में क्या हुआ कि यह 1980 की बात है और 1980 में फिर उनोंने यह सोचा के इसको मैने जो सारंगी सेखी और यह वाइलिन बजाए इन दोनों को कुछ मिला के कुछ करना जी मुझे तो उन्होंने एक कोशिश की कि जो वाइलीन होता उसमें तरब अड़ की को तरब एड़ करने से क्या हुआ कि वाइलीन जो है वो प्लाइवूड का बना होता है तो वो उसका टेंशन जेल नहीं पाया और बेंड हो गया तो वो काम सक्सेस नहीं हुआ फिर बाद में उन्होंने यह गौर किया कि सारंगी और सरोद और जितने भी तरब के इंस्ट्रूमेंट से उसमें सॉलिड वूड होता है जैसे यह जो है वह सॉलिड वूड नहीं है तो यह बहुत स्ट्रॉंग होता है तरब और जो स्कीन का टेंशन जेलने के लिए तो उन्होंने क्या किया कि दो सुसाल पुरानी तीक वूड सागी की जो लगड़ी होती है उस पर उन्होंने कार किया लब जैसे एक वो मुर्तिकार के से मुर्ति को तराशते हैं तो उसी तरह इस लगड़ी को तराशा और इसके पहले उनके जो थौट प्रोसेस चलते थे वो कम से कम 6-7 साल तक उन्ह उन्होंने सोचा था कि सारंकी की ध्वनी हो पर इसका जो शेफ हो वो वाइलिन से मिलता जो ताके जो उनकी प्रेक्टिस हो गई ये बहुत सारी वो इसमें काम में आ जाए तो सरस्वर्दी मा की बहुत कृपा हुई कि उन्होंने इसको बनाने की कोशिश की और पहले ही अटेंप में ये सक्सेस पूल हुआ और उन्होंने क्लासिकल से लेके हर फिल्ड में इसको अच्छे-च्छे दिगज कलागरों के साथ बजाया और एक खास बात है कि जो हम तबला, सितार और सारंगी को हम लोग अभी सुनते हैं तो इनका क्या है कि ये नजाने किस सेंचुरी में बने थे और आज बहुत प्रचलित हो रहें पर बेला भार का ये है कि ये इसी सदी में बना और मतलब उसके बनने के 30 साल बाद एक दूसरी पीडी मतलब मेरे रूप में ये आपके सामने है और कोशिश कर रहा हूं कि ये और ज्यादा लोगों के सामने भी आए मैं इस बात को एक बाद फिर से दोहराता हूं कि नवीन जी के पिता पंडित बाबूलाल गंधर्व जी ने इस बेला बाहार इंस्ट्रुमेंट की जिसको मैंने शुरुआत में बताया कि सारंगी और वाइलिन का मिश्रण है इसका इन्वेंशन किया इसकी इजात की और उस पर आपको देखने से वाइलिन जैसा ही लगेगा पर लोग इसको ज्यादाता लोग इसको वाइलिन ही समझते हैं मतलब जो मिजिक में उपर-उपर से देखते हैं अब देखिए एक इतना अलग है एक तो सबसे पहले मैंने जो बताया था यह स्थोस लगडी है और उसके ब ronteस में इसमें इसकी सबसे खास बात है कि इसमें फॉप गाइंट के लिए हासियत की इसको कोई भी रागों स्कों करने में में मैंक्सीम dette hai वरना दूसरे इंस्ट्रूमेंट में दस मिनिट भी लग जाते हैं तो यह इसकी एक नई पहचान है और इसके अलावा यह जो तर्बों के अतार है यह इसके नीचे से भी गए हुए है और इसमें टोटल ट्विंटीएट श्रिंग्स हैं यह जो पांच इस पर गज चलता है कि जो गजबो जिसको बोलते हैं यह इस पर बचता है और यह अगर हम लोग एकदम सुई बराबर जगे पर हाथ रख के एकदम सुर्व में बज़ता है तब यह तरवे बज़ेगी नहीं तो वह होने के लिए एक तो इश्वर का बहुत आशिरवाद चाहिए और जो हमारे चाहने वाले उनकी दुआएं लग जाती है तब कभी का बार सुर्व लग जाता है अपने इश्वर के आशिरवाद और चाहने वाले की चाहने वालों की दुआओं का जिक्र किया तो मैं भी सोच रहा हूं कि यही गुजारिश करूं आप से क्यों ना इस लाजवाब इंस् मैं थोड़ा सा समझने लगा हूँ तो मैंने लता मुखेश करदी को बहुत सुना है और उनको सरसुती माता की तरह ही मैंने हमेचा माना है और उनकी जो मेरे दिल में जो एक जगह है वो संगीत में मिलब सबसे उपर है क्योंकि जो सूर उन्होंने जो लगा है वो आज तक हुआ नहीं है और शायद होगा भी नहीं तो एक उनीक का गाया हुआ एक प्रभू तेरो नाम जो यह भीमपलासी और दानी राग में आदारी थे यह जेदेव जी ने कंपोस किया था और मैं इसी राग से उनको श्रदांजली भी देने चाहूंगा ह्रुआ। ह्रुआ। हुआ ह्रुआ है हुआ पर ढोड़ने समय संग别 करिक टुड़ को कर दोजा है बजन और इस भजन के बहाने लता जी की यादों को भी हमने ताजा कर लिया नवीजी एक चीजह और बताइए कि जब आपने अपना छोटे रहे होंगे और जब आपने ये तै किया कि म्यूजिक सीखना है तो आपके मन में नहीं था कि मैं वॉयलिन सीखूं या सारंगी सीखूं या कुछ अलग सीखूं या एक करीके से ये कहले की तै था कि ये पिताज कुद में ज्यादा इन्वाल्ट है जैसे क्रिकेट है पुटबॉल है तो हमारी माता जी बहुत नाराज होगा करती थी कि ये खांदानी काम है जाना बजाना और और हमें ताना मार दी दी किये तो हमारे बाप दादा क्या सचिन नहीं सुनिल गावसकर या कपिल देव तो हमें उस टाइम पर बहुत बुरा लगता था पिर आज मेसूस होता है कि कास हमने उस टाइम पर भी उस टाइम से शुरू करती होता तो और हम सूर के और नजदिक जा पाते हैं तो मेरी शुरुआत बहुत ही लेट हुई मतलब मैं जब SAC में था और SAC मेंने कंप्लीट की तब शुक इसलिए हुआ कि मैं पिता जी के साथ में काफी कॉंसर्ट अडेंड करता था और मैं देखता था कि यह जो गाने वाले जो इंस्ट्रुमेंट बजाने वाले तो बजाते ही है और तबला फ्लेयर जब भी बजाता है तो तालियों की गड़गड़ाद हो जाती है तो य यह जीए एकदम अट्रेक्ट कर गई और मैने सोचा कि मैं तबला ही बजाऊंगा और ऐसे फिर खेलते खेलते जैसा बच्चों बच्चे खेलते हैं कुछ भी मस्ती करते हैं वैसे तबले मस्ती करने लगा और बगवान की नजानिक रिपा होई कि खेलते खेलते हो थोड़ा तो इस टाइप से मुझे से प्रोग्राम मिलने लगे और फिर क्या हुआ कि जहां भी में जाता था और जहां फिता जी को जानते दे लोग वो बोलते थे कि यार आपके घर में एक कोई नूर हीरे जैसा एक इंस्ट्रूमेंट है जो वर्ल्ड में किसी के पास भी नहीं है और आपके घर में हैं तो आप तबला लेके बैठ गए तबले तबला प्लेयर तो लाखो हैं तो यह चीज मतलब सुनने में बड़ी अजीव लगती थी कि यार तब मैं तो तबला भी ठीक बजा लेता हूं यह ऐसा क्यों बोले हैं फिर यह यह दिमाग में चलता रहा और कुछ एसी भी बाते हुई कि कुछ मेरे घर के कुछ रिलेटिव से और तुईता जी के फ्रेंड सर्कल में से भी तो कुछ एक जैसे क्या होता है ताने मारना वो वह भी मैंने सुना तो मेरी जो माता जी उनको यह अच्छा नहीं लगा और उन्होंने बोला कि तु वेटा तबला तो बजा रहा है पर तु यह बेला बार को बजा और लोगों को इससे जवाब दे जितना भी होगा मैं तेरे साथ में हूं तो ऐसे ही मेरी माता जी की प्रोचान देने की वैसे मैंने धीरे धीरे शुरू किया और तबलेक के इंदर में बहुत सारे अच्छे बड़े- इसका लाकरों के साथ में बजा चुका था जैसे कि अनुप जलोटा जी उसाद इर्शाद खान पंडित हरी प्रसाद चोरसिया जी और और भी बहुत सारे लोग हैं तो मुझे फ्रस्टेशन होता था कि यार कहां मैं तबले में साइट पर हूँ और यहां बेला बार मैं सारे गामां बजाओंगा एबी-सी-डी से शुरू करूँगा तो बहुत ज्यादा फ्रस्टेशन होता था तो उसी फ्रस्टेशन में मैं इसमें गुस्टे में तबले की त और फिर मुझे दिरे दिरे ये समझ में आया कि जो संगीत है इसमें मतलब गुस्टे की नफरत की या बदले की भावना बिलकुल नहीं होनी चाहिए उसके लिए है इस नहीं तो भगवान की करपा है कि में थोड़ा बजाने लगा और इसके पहले जब कबला बजाता था तब मैं इसके बेलावार के प्रोमोशन में लगा हुआ था कि जो पिता जी बजाते हैं वो सामने आना चाहिए आपके पिता जी के बारे में तो बात हमने कर ली इस इंस्ट्रुम हूं कि मेरे टी तरफ से तीन चार पीडियों से जांत चाहरा रहे से संगीत चला आ रहा है और हमारे पिताजी तरफ से खारणी के घृर न बजल्ब दादा जी भी सारंगी बजाते थे और उनके जो पिता जी remedy बजाते थे और और जो मेरे मम्मी के जो पिता जी, मेरे नाना जी, वो थोड़े all-rounder थे, जो तबला भी बजाते थे, हर्मनियम भी बजाते थे, सारंगी भी बजाते थे, तो शायद कहीं नहीं कहीं उनका कुछ आशिरवत लग गया कि मैं ये दोनों काम कर लेता हूं, और मेरी जो मामा जी ह एक परमान जी हैं और एक हमारे दो मामा जी गुजर गए हाली में, एक शंकरलाल जी और एक रादेशान जी, तो यह लोग बजाते थे, और इन्होंने मुझे भी बहुत प्रोसान दिया, और मेरे पिता जी के जो घर में क्लासिकल मुजिक के साथ साथ में बैंड का भी चलन था, तो वहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे इंस्टूमेंट एक इंसान बजाता है, और यह जो हमारा बंबई में जो बैंड होता है वेसा नहीं, मतलब बाकाई दक कोई अगर सुनेगा तो उनको रोम्टे खड़ा हो जाएंगे, ऐसे ऐसे बजाने वाले हैं, तो उस घर आने से मैं बिलाउंग करता हूं जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खासतोर पर ये मुहीम चला रहे हैं, जिसका टाइटिल है, सुनेंगे तभी तो सीखेंगे